हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। और आज हम लोग पढ़ेंगे पर्यावरण में आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव विहार और पक्षी विहार के विषय में। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए सबसे पहले देखते हैं राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों देखिए, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। यह प्रदेश के लखीमपुर खीरी पीलीभीत जिले के लगभग 490 वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र में फैला हुआ है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपसे पूछे कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान का जो विस्तार है वो किन किन जिलों में है, तो लखीमपुर खीरी और पीलीभीत में। और दोस्तों यहाँ पर देखिए, बारहसिंगा, शेर आदि दुर्लभ जीवों को संरक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से वर्ष 1968 में इसकी स्थापना की गई थी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, अगर आपसे ये पूछे कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में कौन-कौन से दुर्लभ जीवों का संरक्षण प्रदान किया गया है, तो वो हो जाएगा बारहसिंगा और शेर। और यहाँ पर देखिए, इसे वर्ष 1977 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा प्रदान किया गया। तो दोस्तों ये भी फैक्ट आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है कि उन्नीस सौ सतहत्तर में ही राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा प्रदान किया गया था दुधवा राष्ट्रीय उद्यान को। और इसके अलावा देखिए दूसरा फैक्ट क्या है कि इस राष्ट्रीय उद्यान में शेर, बारहसिंगा, चील, गैंडा, बाघ और पांडा, इन सबको संरक्षण प्रदान किया गया है। और आगे हम देखेंगे और भी कुछ जीव जंतु हैं। यहाँ पे देखिए, इसके अलावा है हाथी, भालू, मगरमच्छ, बारहसिंगा की दुर्लभ प्रजाति सेखन डुआलिसी आदि को भी संरक्षण प्रदान किया गया। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर बारहसिंगा की जो दुर्लभ प्रजाति है जिसका नाम है सेखन डुवालिसी, सेखन डुवालिसी को संरक्षण प्रदान किया गया। तो ये आपके कुछ फैक्ट हैं कि जहाँ पर आपके दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में शेर, बारहसिंगा, चील, गैंडा, बाघ, पांडा, हाथी, भालू, मगरमच्छ और बारहसिंगा की जो दुर्लभ प्रजाति है सेखन डुआलिसी, इसको संरक्षण प्रदान किया गया है। अब दोस्तों यहीं पर हम बात करेंगे प्राणी उद्यान की। तो दोस्तों राज्य में मनोरंजन और पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से कानपुर एवं लखनऊ में प्राणी उद्यानों की स्थापना की गई है। तो दोस्तों कानपुर और लखनऊ में प्राणी उद्यान है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए वन्य जीव विहार। दोस्तों वन्य जीव विहार में देखें तो वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से राज्य में 11 वन्य जीव विहारों की स्थापना की गई है। तो यहाँ पर आगे हम देखेंगे उन 11 वन्य जीव विहार के विषय में, चलिए देखते हैं।
यहाँ पे देखिए राज्य में स्थित वन्य जीव विहार, इसमें देखिए नंबर वन पर है चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार, जो कि राज्य का प्रथम वन्य जीव विहार है। ये चंदौली में स्थित है, चंद्रप्रभा चंदौली। स्थापना हुई थी 1957 में और क्षेत्रफल है इसका 78 वर्ग किलोमीटर। और दूसरा यहाँ पे देखिए किशनपुरा वन्य जीव विहार, ये लखीमपुर खीरी में है। ये इसकी स्थापना हुई थी 1972 में और ये 227 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। दोस्तों कन्या घाट वन्यजीव विहार और चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पे देखिए नंबर थ्री पर है कतरनिया घाट वन्यजीव विहार, जो कि आपके बहराइच जिले में स्थित है और 1976 में इसकी स्थापना हुई थी और 410 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है। नंबर फोर पर है रानी वन्यजीव विहार, ये है बांदा जिले में। बांदा जिले में रानी वन्यजीव विहार, ये उन्नीस सौ में इसकी स्थापना हुई थी और 230 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है। अब यहाँ पे नंबर फाइव पर हम देखेंगे महावीर वन्य जीव विहार, महावीर स्वामी वन्य जीव विहार राज्य का सबसे छोटा वन्य जीव विहार। अगर आपसे पूछे राज्य का प्रथम वन्य जीव विहार तो वो हो जाएगा चंद्रप्रभा। ये फैक्ट तो आपको बिल्कुल नहीं भूलना है कि राज्य का प्रथम वन्य जीव विहार पूछेगा तो चंद्रप्रभा, राज्य का सबसे छोटा वन्य जीव विहार पूछेगा तो महावीर स्वामी वन्य जीव विहार ललितपुर में है। ये 1977 में स्थापित था और ये पाँच वर्ग किलो क्षेत्र वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। और यहाँ पर देखिए नंबर सिक्स पर है राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव विहार, ये आगरा और इटावा में है। और दोस्तों उन्नीस सौ उन्यासी में 635 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला है। और यहाँ पे देखिए नंबर सेवन पर है कैमूर वन्य जीव विहार, ये मिर्जापुर और सोनभद्र में पड़ता है। कैमूर, मिर्जापुर और सोनभद्र उन्नीस सौ बयासी में स्थापित किया गया था और 501 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। ये फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा। नंबर एट पर है हस्तिनापुर वन्य जीव विहार, राज्य का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार। तो सबसे पहला हो जाएगा चंद्रप्रभा, सबसे छोटा हो जाएगा महावीर स्वामी जो ललितपुर में, और सबसे बड़ा वन्य जीव विहार की अगर हम बात करें ये हो जाएगा हस्तिनापुर में है। ये मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद और मेरठ, इन तीन जिलों को ये कवर करता है, जिसका जिसकी स्थापना हुई थी 1986 में। और यहाँ पे देखिए इसका जो क्षेत्रफल है ये है दो हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। अब यहाँ पे देखिए नंबर नाइन पर है सोहागी वरवा वन्यजीव विहार। दोस्तों ये महाराजगंज जिले में पड़ता है सोहागी वरवा वन्यजीव विहार। उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी और 428 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। सुहेलवा वन्यजीव विहार ये है बहराइच गोंडा में, उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी, चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला। दोस्तों सुहेलवा वन्य जीव विहार के अलावा अगर हम बात करें करंट की तो सुहेल देव की मूर्ति भी स्थापित की गई है यहाँ पे, यानी कि बहराइच में। और यहाँ पे देखिए नंबर इलेवन पर है कछुआ वन्य जीव विहार, ये आपके वाराणसी में है। 1989 में इसकी स्थापना हुई और ये सात किलोमीटर वर्ग, सात वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से हमने टोटल तेरह वन्य जीव विहार के विषय में देखा और इसमें से कुछ जो महत्वपूर्ण है उसको आप याद रखिएगा, जैसे कि सबसे बड़ा, सबसे छोटा और सबसे पहले। क्लियर? तो ये तीनों तो आप पक्का याद रखिएगा। इसके अलावा सोहगी वरवा या सुहेलवा या कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य, ये सब भी याद रखिएगा। वन्य जीव विहार। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे टाइगर रिजर्व के विषय में। दोस्तों बाघों को संरक्षण प्रदान करने और उनकी घटती संख्या को देखते हुए केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने वर्ष 2008 में देश में चार नए बाघ अभ्यारण्य स्थापित करने का निर्णय लिया है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे बाघों को संरक्षण प्रदान करने के लिए यहाँ पे केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने 2008 में चार नए बाघ अभ्यारण्य स्थापित करने का निर्णय लिया था। दोस्तों इनमें से एक है टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में स्थित है और जिसका जो क्षेत्रफल है वो एक हजार उन्यासी वर्ग किलोमीटर है। तो दोस्तों चार नए बाघ अभ्यारण्य स्थापित करने के लिए केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने निर्णय लिया था, जो जो कि निर्णय लिया था 2008 में। और उनमें से अगर हम बात करें एक वन, एक टाइगर रिजर्व की, तो वो आपके पीलीभीत में है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए दुधवा राष्ट्रीय उद्यान को भी टाइगर रिजर्व घोषित किया गया और इस प्रकार प्रदेश में दो टाइगर रिजर्व हो गए। तो दोस्तों आप ये फैक्ट भी याद रखिएगा कि पीलीभीत जिले में भी टाइगर रिजर्व है और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान को भी टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया, तो दो टाइगर रिजर्व हो गए उत्तर प्रदेश में। यहाँ देखिए केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण में 9 फरवरी 2013 को प्रदेश के इटावा जिले में लायन सफारी बनाने की परियोजना को मंजूरी दे दी। तो दोस्तों ये भी आप याद रखिएगा कि लायन सफारी कहाँ पे बन रहा है, इटावा में। एशियाई बब्बर शेरों को इटावा जिले के फिशर वन में प्राकृतिक आवास उपलब्ध कराकर पर्यटन को बढ़ावा दिया जाएगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे वन्य जीव, यहाँ पे हमने देख लिया। अब हम देखेंगे पंछी विहार। दोस्तों पंछियों को विलुप्त होने से बचाने और उन्हें संरक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से राज्य में तेरह पंछी विहारों की स्थापना की गई। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश में पंछी विहारों की संख्या कितनी है, तेरह पंछी विहार हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे पंछी विहार हमें यहाँ पे मिलेंगे। तो पंछी विहार में नवाबगंज पंछी विहार जो कि उन्नाव जिले में पड़ता है और उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया, ये दो वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में है और दूसरा यहाँ पे समसपुर पक्षी विहार जो कि रायबरेली में है और ये उन्नीस सौ सतासी में स्थापित किया गया था और ये आठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। तीसरा लाख बहोसी पक्षी विहार जो कि फर्रुखाबाद जिले में है और दोस्तों राज्य का ये सबसे बड़ा पंछी विहार है और उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी और 80 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है। नंबर फोर पर है सांडी पक्षी विहार जो कि हरदोई में स्थित है और ये 1990 में स्थापित किया गया और क्षेत्रफल में ये तीन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला है। दोस्तों नंबर फाइव पर है बखीरा, यानी कि बखीरा, हम लोग बखीरा या बखीरा बखीरा पंछी विहार ये दोस्तों बखीरा जो पड़ता है ये संत कबीर नगर में पड़ता है, लेकिन यहाँ पे देखिए बस्ती दिया गया है। दोस्तों बखीरा जो है ये संत कबीर नगर में पड़ता है और 1990 में ये स्थापित किया गया था। और ओखला पंछी विहार जो कि गौतम बुद्ध नगर में पड़ता है और समान पक्षी विहार मैनपुरी में पड़ता है। आप ये याद रखिए कि कौन कहाँ पड़ता है। पार्वती अर्गा पंछी विहार गोंडा में पड़ता है। विजय सागर पंछी विहार महोबा हमीरपुर में पड़ता है। पटना पक्षी विहार राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार एटा में पड़ता है। तो सबसे बड़ा अगर हम बात करें तो फर्रुखाबाद लाख बहोसी पक्षी विहार है और सबसे छोटा पटना पक्षी विहार जो कि एटा जिले में पड़ता है। सूर सरोवर पक्षी विहार जो कि आगरा में पड़ता है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए सुरहा ताल पक्षी विहार जो कि बलिया में पड़ता है। बेती लाल पंछी विहार जो कि प्रतापगढ़ में पड़ता है। सूर सरोवर पक्षी विहार को फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सारे पंछी विहार के विषय में भी देखा और वो किस जिले में स्थित है ये भी हमने देखा। तो आशा करती हूँ कि आपको ये फैक्ट अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिएगा और इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।